अगर कभी सेर से सामना हो जाए तो ये गलती बिल्कुल मत करना नमबर वन, सेर से बचने के लिए आप भागने की गलती बिल्कुल मत करना क्योंकि आप सेर से जादा तेस दौर ही नहीं सकते अगर आपके आसपास कोई छोटा मोटा पेर हो तो उस पर चड़ने की कोजिस मत करना बलकि आसपास मौजूद पेर पर सबसे उबर चड़ जाना क्योंकि सेर पेर पर उचाई तक नहीं चड़ सकते इससे सेर को लगएगा कि आप उस पर हमला करने वाले हो 4. सेर को पीट दिखाकर भागने की गल्ति बिलकूल मत करना क्योंकि पीट पीजे हमला करने के लिए सेर पहले से ही ready रहेगा 5. सेर से बचने के लिए मरने की acting करना भी मत क्योंकि एक बार भालू पर काम कर सकता है लेकिन सेर पर नहीं 6. अगर सेर या सेर भी अपने बच्चों के साथ दिखे तो वहाँ से कोशो दूर ही रहना 7. अगर सेर सामने हो तो कुछ भी करने से पहले एक बार सोच लेना की ये हमला करने वाला है या नहीं नमबर 8, सेर से बचने के लिए अपनी दोनों हाथों को उठा कर अपने आपको खतरनाक दिखाना है नमबर 9, फिर आपको बिना पीट दिखाए धीरे धीरे पीछे हटते जाना है जिससे की सेर आपको छोड़ दे नमबर 10, लेकिन अगर इसके बाद भी सेर ने हमला कर दिया तो आप अपनी उंगली सेर की आँखों में घुसेर दो लेकिन अगर इससे भी बात न बने तो आपको कुछ भी नहीं करना है क्योंकि वो सेर ही आपके साथ करेगा जो करना है